हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने YouTube channel O2n digital education पर। और आज हम अपना ट्वेल्थ क्लास के चैप्टर फर्स्ट का जो नेक्स्ट टॉपिक है वो आज हम डिस्कस करेंगे। और टॉपिक का नाम है बच्चों, एक समान वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत स्थितिज ऊर्जा। यानी कि अगर हमारा डाइपोल एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखा हो और हम उसको अगर एक स्मॉल एंगल तक रोटेट करते हैं, हम उसे थोड़ा घुमाते हैं, तो वहाँ पे कितनी वैद्युत स्थितिज ऊर्जा होगी। तो देखते हैं बच्चों कैसे। टॉपिक है हमारा एक समान वैद्युत क्षेत्र में, एक समान वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव के कारण या वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा। यह है बच्चों हमारे टॉपिक का नाम। आज हम ये सीखेंगे क्योंकि लास्ट वीडियो में हमने बल युग्म का आघूर्ण हमने किया था, हमने जो व्यंजक सॉल्व किया था वो बल युग्म का आघूर्ण हमने किया था tau is equal to P E sine theta वाला। और आज हम करेंगे एक समान वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा। तो इसके लिए हम लेके चलेंगे बच्चों की हमारे पास एक समान वैद्युत द्विध्रुव है, यानी कि एक वैद्युत द्विध्रुव है जो कि एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा हुआ है। हम ये लेके चलेंगे कि ये एक, एक समान विद्युत क्षेत्र है और इस एक समान विद्युत क्षेत्र में हमारा एक वैद्युत द्विध्रुव है ए बी। ये अगर हम ले लें वैद्युत द्विध्रुव ए बी, तो वैद्युत द्विध्रुव में क्या होता है, टू इक्वल और अपोजिट चार्ज होते हैं। तो अगर हम ये लेके चलें कि वैद्युत द्विध्रुव है ए और ये हम इसका पॉइंट ले लें बी, यहाँ पर है एक पॉजिटिव चार्ज क्यू और यहाँ हम ले लें नेगेटिव चार्ज माइनस क्यू। तो यहाँ पे एक फोर्स तो ये इधर लगेगा बच्चों, जिसकी वैल्यू क्या होगी, प्लस ई क्यू होगी।
एक फोर्स लगेगा इधर की तरफ माइनस ई क्यू, ठीक है। अब हम इसको ये लेके चलेंगे कि इनिशियल कंडीशन में ये विद्युत क्षेत्र के साथ क्या कर रहा है, थीटा वन एंगल पर रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है, थीटा वन एंगल पर। अब क्योंकि ये वैद्युत द्विध्रुव है तो इसकी ये डिस्टेंस क्या होगी, टू ए होगी बच्चों। क्या होगी बच्चों, टू ए। अब इसको होता क्या है जनरली कि जैसे ये वैद्युत क्षेत्र है, आपने ये वैद्युत द्विध्रुव को रखा, ठीक है, ऐसे आप थीटा एंगल पे रख रहे हैं कि हम ये मान के चल रहे हैं कि पहले हमारा ये जो वैद्युत द्विध्रुव है जिसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, अगर हम देखें वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होगा इसका P is equal to Q multiply two A, ये है इसका वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण और ये एक समान विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर में रखा हुआ है। हम स्टार्टिंग में ये लेके चलेंगे बच्चों, हम मान करके चलेंगे कि ये विद्युत क्षेत्र के साथ थीटा वन एंगल पर रखा हुआ है। स्टार्टिंग में इसकी जो डायरेक्शन है ई के साथ वो क्या है, थीटा वन। फिर जब हमने इसको रोटेट कराया तो रोटेट कराने के बाद ये थीटा टू पोजीशन में आ गया, यानी इसकी जो डायरेक्शन वो बदल गई। यानी मान के चलो अगर ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये डाइपोल ऐसे रखा हुआ है, हम ये थीटा वन पोजीशन में है, फिर जब हमने इसको रोटेट किया तो वो थीटा टू पोजीशन में आ जाएगा, ठीक है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ इसका एंगल क्या हो जाएगा, थीटा टू हो जाएगा। अब जो डिस्प्लेसमेंट हमने लिया है वो हमने लिया कि फिर डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, इसमें स्मॉल डिस्प्लेसमेंट हुआ डी थीटा। तो बच्चों हमको जैसा कि मालूम है कि जब भी स्थितिज ऊर्जा की बात की जाती है तो ये स्थितिज ऊर्जा बराबर होती है वर्क डन के, क्योंकि ये जो डाइपोल आपका प्रारंभिक अवस्था में जो थीटा वन कोण बना रहा है विद्युत क्षेत्र से, जब आप इसे रोटेट कराएंगे और थीटा टू पोजीशन में लेकर के आएंगे तो यहाँ आपको कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, यानी कि आपको कुछ कार्य करना पड़ेगा, और वो कार्य ही यहाँ स्थितिज ऊर्जा के रूप में क्या होता है बच्चों, संचित होता है। वह कार्य ही स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो अगर हम यहाँ देखें सबसे पहले कि यहाँ पे बल युग्म का आघूर्ण क्या होगा, हमने अपनी लास्ट क्लास में हमने उसको क्या किया था, ड्राइव किया था कि बल युग्म आघूर्ण कितना आया था निकल के बच्चों। बल युग्म आघूर्ण की अगर हम बात करें, हमने लास्ट वीडियो में वो कैलकुलेट किया था, तो बल युग्म आघूर्ण था हमारा टाउ इज इक्वल टू क्या जी, पीई साइन थीटा, ठीक है। अब अगर मैं आपसे ये कहूं कि इस डाइपोल को अगर हम एक स्मॉल एंगल तक क्या करते हैं, घुमाते हैं, यानी विद्युत द्विध्रुव को ये जो हमारा विद्युत द्विध्रुव है, विद्युत द्विध्रुव को डी थीटा कोण तक घुमाने पर घुमाने पर कृत कार्य कृत कार्य। अगर हम देखें, जब आप एक उसे स्मॉल कोण डी थीटा तक रोटेट कराएँगे तो यहाँ पे कार्य भी क्या होगा आपका स्मॉल ही होगा डी डब्ल्यू और ये इक्वल किसके होगा? क्योंकि कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन के। किसके होता है बच्चों? बल गुणा विस्थापन के। तो यहाँ पे बल का काम कौन करेगा आपका? बल युग्म का आघूर्ण, यानी कि बल आघूर्ण, और आपका विस्थापन में क्या आ जाएगा? जो लघु अभी अब आपके कोण का है, यानी कि डी थीटा। तो D W is equal to आ जाएगा क्या जी? टाओ डॉट डी थीटा। अब टाओ की अगर हम वैल्यू पुट करें, पी ई साइन थीटा, और ये क्या आ गया यहाँ पे बच्चों? डी थीटा आ गया। अब ये तो आपने एक स्मॉल एंगल आप रोटेट करा रहे हैं कि मान के चलो पहले ये जो थीटा वन पोजीशन पे है, अगर हम इसे देखें कि ये थीटा वन था, कुछ टाइम बाद जब इसकी पोजीशन मान के चलो ऐसे घुमा के थोड़ा ऐसा ऐसे घुमाया, थीटा टू पे लेकर के आए, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? डी थीटा का हो गया। तो उसका ये स्मॉल वर्क डन आया। अगर हम यहाँ पे कुल कृत कार्य निकालते हैं कि द्विध्रुव को थीटा वन से थीटा टू की स्थिति में लाने में कुल कृत कार्य, तो वो कितना होगा भाई? द्विध्रुव को थीटा वन से थीटा टू स्थिति तक लाने में कृत कार्य कितना कार्य होगा बच्चों? ये कृत कार्य आपका होगा W is equal to किसके? इंटीग्रेशन dW। अब dW क्या है आपका? जब आप वो वर्क डन निकालेंगे तो लिमिट ले लेंगे इसकी थीटा वन से थीटा टू, और आपका P E sine theta और ये डी थीटा। अब यहाँ पे जो कांस्टेंट चीजें हैं वो क्या आएंगी बच्चों, आगे आ जाएंगी, यानी कि पीई आपका क्या हो गया, आगे आ गया। तो क्या बचा, इंटीग्रेशन थीटा वन से theta two sine theta d theta. अब हमें पता है कि साइन थीटा का समाकलन क्या होता है। जब ये इंटीग्रेशन हम निकाल रहे हैं तो साइन थीटा का समाकलन होता है माइनस के कॉस थीटा। तो पीई बराबर ये आ जाएगा माइनस कॉस थीटा और लिमिट लग जाएगी थीटा वन से थीटा टू। ये जो माइनस का साइन है हम इसको बच्चे आगे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये माइनस साइन हम आगे ले लेंगे, माइनस का पीई और ये हुआ हमारा कॉस थीटा और ये थीटा वन से थीटा टू। अब जब हम ये लिमिट पुट करेंगे तो पहले तो इस थीटा की जगह ये अपर लिमिट आएगी, उसके बाद फिर माइनस लग के थीटा की जगह लोअर लिमिट आपका थीटा वन आएगा। तो इस तरीका से आप ये थोड़ा देख सकते हैं कि W is equal to minus P E और ये cos theta two minus cos theta one. Clear? Cos theta two minus cos theta one. अगर हम माइनस की मल्टीप्लाई आगे करते हैं या फिर आप इसको यहां भी ऐसे ही छोड़ सकते हैं। तो ये आ गया आपका वर्क डन। क्या आ गया बच्चों? वर्क डन आ गया आपका। अब यह जो कार्य है यह कार्य ही विद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो यह कार्य ही, यह कार्य ही विद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में, विद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है, संचित हो जाता है। ठीक है जी। तो यानी कि विद्युत स्थितिज ऊर्जा को रिप्रेजेंट करते हैं यू से। तो U इक्वल टू क्या होगा, ये W यानी कि माइनस के पी ई और ये cos theta two minus के कॉस थीटा वन। ये आ गया जी हमारा विद्युत स्थितिज ऊर्जा। अब इसमें बच्चों कुछ बनती हैं कंडीशंस। क्या कंडीशंस बनती हैं कि यहाँ अगर हम पहली कंडीशन देखते हैं, फर्स्ट स्थिति देखते हैं हम, तो इसे आगे लेके फॉर्मूला हमारा क्या हो गया? U is equal to minus K P E cos theta two minus cos theta one. अब अगर हम पोजीशंस की बात करें तो यहाँ देखें बच्चों, हमारा स्थिति ऊर्जा का फॉर्मूला क्या आया था? U is equal to minus K P E और ब्रैकेट में था cos theta two minus cos theta one. अब यहाँ पे दो आपकी स्थिति बनेंगी। अगर मैं फ़र्स्ट स्थिति की बात करूँ, स्थिति वन, फ़र्स्ट कंडीशन क्या है? तो फ़र्स्ट कंडीशन के लिए आप बच्चों देख सकते हैं कि फ़र्स्ट स्थिति में अगर हम ये लेकर के चलते हैं कि हमारा विद्युत द्विध्रुव प्रारंभ में विद्युत क्षेत्र के क्या है, लंबवत है। क्या है? विद्युत क्षेत्र के लंबवत, ऐसे, और फिर उसे थीटा एंगल तक लेकर के जाया गया। यानी कि अगर हम देखें कि यदि हम ये लेकर के चलते हैं कि थीटा वन क्या है, थीटा वन है 90 डिग्री और थीटा टू क्या है, इसको अगर हम थीटा ले लें तो u की वैल्यू क्या होगी, u is equal to minus K P E cos theta, theta two की जगह क्या हो गया, थीटा माइनस के कॉस 90। अब कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है बच्चों, कॉस 90 की वैल्यू होती है जीरो। तो यहाँ क्या आ जाएगा, u is equal to minus K P E cos theta. क्या आ गया बच्चों, माइनस के पी ई कॉस थीटा। ये आ गया जी हमारा, ये स्पेशल हमारी कंडीशंस है कि यदि थीटा वन आपका 90 डिग्री हो और थीटा टू क्या हो आपका थीटा हो, तो फिर विद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, u is equal to minus K P E cos theta minus K cos 90, और ये cos 90 हो जाएगा जीरो, तो क्या बचेगा, सिर्फ cos theta बचेगा, क्योंकि इस सब की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये आ गया हमारा विद्युत स्थितिज ऊर्जा। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में हमने विद्युत द्विध्रुव के लिए विद्युत स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक प्राप्त कर लिया है। अब इसमें कुछ कंडीशंस आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पे क्या करते हैं बच्चों, अलग-अलग एंगल्स के लिए, जैसे थीटा वन आपका थर्टी डिग्री है या फिर थीटा टू आपका सिक्सटी हो जाए, तो आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। बेसिकली न्यूमेरिकल्स में ये इस टाइप से मालूम कर लिया जाता है। तो विद्युत स्थितिज ऊर्जा का आपका ये समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे फिर एक नेक्स्ट टॉपिक हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, क्योंकि हमें नेक्स्ट अपने लेक्चर में क्या करना है, गॉस थ्योरम हमें पढ़ना है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स वगैरह हमें वहाँ सीखना है। तो उससे पहले यहाँ पे एक छोटी सी चीज, सतत आवेश वितरण, एक छोटा सा टॉपिक है, तो आज हम वो भी थोड़ा इसमें डिस्कस कर लेंगे इसी के साथ साथ, ठीक है। तो इसी के साथ साथ हम जो दूसरा टॉपिक देखते हैं, सतत आवेश वितरण, सतत आवेश वितरण। सतत आवेश वितरण क्या है बच्चों? हमने चैप्टर के स्टार्टिंग में हमने एक छोटा सा टॉपिक पढ़ा था कि क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज यानी आवेश की परमाणुकता। तो उसी आवेश की परमाणुकता को अगर हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं यहाँ पे नेग्लिजिबल मान लिया जाता है। कैसे? कि जब आवेश की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है तो हम फिर आवेश को क्वांटीकरण ना मान करके, यानी आवेश की परमाणुकता का नियम वहां लागू ना हो करके ये मान लग, मान लेते हैं कि आवेश का वितरण कैसे होता है, सतत यानी कि कॉन्टिन्यूअस होता है। ठीक है, तो इसके लिए ये बेसिक सी छोटी-छोटी इसकी तीन टॉपिक्स हैं, क्योंकि जनरली ये बोर्ड परीक्षा में नहीं मालूम किया जाएगा, लेकिन जब आप गॉस के प्रमेय के अनुप्रयोग पढ़ेंगे तो वहां आपको इसकी जरूरत पड़ेगी। तो आप अगर देखें कि सतत आवेश वितरण में अगर हमें किसी बॉडी पर आवेश को क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूटेड करना है, वितरण उसका करना है, तो तीन प्रकार से यहाँ ये आप इसको समझ सकते हैं। जिसमें सबसे पहला अगर आप देखें, इसको आप कह सकते हैं कि रेखीय आवेश घनत्व, रेखीय आवेश घनत्व। दूसरा इसको रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा से। दूसरा आ जाएगा आपका आवेश का पृष्ठ घनत्व, पृष्ठ घनत्व, इसको हम कहते हैं सिग्मा। और एक हम मान लेते हैं आयतन का आवेश घन या आवेश का आयतन घनत्व भी हम इसको कह सकते हैं। आवेश का आयतन घनत्व। इसको रिप्रेजेंट करते हैं रो से। क्या है बच्चों? रो। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि ये आवेश का रेखीय घनत्व क्या है, इनके बारे में हम बस ये थोड़ी थोड़ी सी जानकारी यहाँ लेंगे कि सबसे पहले हम देखते हैं रेखीय आवेश घनत्व को। किसको देखते हैं? रेखीय आवेश घनत्व। रेखीय आवेश घनत्व क्या है? अगर बच्चों हम इसको समझ के चलें कि रेखीय आवेश घनत्व क्या है, तो इसको आप कुछ इस प्रकार से समझ सकते हैं। रेखीय आवेश घनत्व को ये कहता है कि किसी आ, आपके पास अगर कोई एक ऐसी बॉडी है जो कि वन डायमेंशनल है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या है, लेंथ है, जैसे हमारे पास कोई आवेशित चालक है, तो किसी आवेशित और आपका जो आवेशित चालक हम लेकर के चल रहे हैं वन डायमेंशन में, तो उसकी एकांक लंबाई पर उपस्थित आवेश की मात्रा को हम क्या कहते हैं, रेखीय आवेश घनत्व कहते हैं। और ये रेखीय आवेश घनत्व फिर क्या होगा, lambda is equal to Q upon L. क्या होगा, lambda is equal to Q upon L, यानी कि किसी रेखीय चालक की एकांक लंबाई पर उपस्थित आवेश की मात्रा को रेखीय आवेश घनत्व कहते हैं। यानी कि किसी रेखीय चालक की एकांक लंबाई पर जो उपस्थित आवेश है उसकी मात्रा को हम क्या कहते हैं, रेखीय आवेश घनत्व कहते हैं। अगर हम बात करें इसके मात्रक की, तो इसका मात्रक क्या होगा, आवेश का तो कूलाम और इसका मीटर, तो कूलाम पर मीटर। आप इसे लिख सकते हैं कि कूलाम पर मीटर, ये हो गया इसका मात्रक। अब अगर हम इसके विमा की बात करते हैं तो विमा कैसे निकालेंगे बच्चों, विमा आपकी हो जाएगी भाई, कूलाम की विमा क्या होती है, एटी, और मीटर यानी एल। तो जो आप यहाँ पे इसे निकालेंगे तो एल की power minus one T A, ये हो गई इसकी विमा। ठीक है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि एम की पावर जीरो, एल की पावर माइनस वन, टी और ए, ये हो गई इसकी विमा। बेसिकली रेखीय आवेश घनत्व क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई रेखीय चालक है, कोई ऐसा चालक है जो सिर्फ वन डायमेंशनल में है, वन डी बॉडीज के लिए, वन डी ऑब्जेक्ट के लिए हम इनको लेते हैं, तो उस रेखीय चालक की एकांक लंबाई पर जो आवेश की मात्रा होती है, जो उपस्थित आवेश की मात्रा होती है, उसको हम कहते हैं रेखीय आवेश घनत्व या आवेश का रेखीय घनत्व। ठीक है, अब इसी से क्या है कि अगर आप यहाँ से Q निकालें वैल्यू, तो Q इक्वल टू क्या होगा, लैम्डा डॉट एल आप लिख सकते हैं। ठीक है, और अगर इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड देखें कि भाई रेखीय आवेश घनत्व के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, E L is equal to one upon four pi epsilon zero और क्यू अपॉन आर स्क्वायर.
यही होता है ना इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का। तो क्यू की वैल्यू अगर आप यहाँ से रखेंगे तो क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी? One upon four pi epsilon zero और क्यू की जगह लैम्डा डॉट एल और अपॉन आर स्क्वायर. तो ऐसे आप यहाँ से ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड भी निकाल सकते हैं, ठीक है। इसके आगे क्या आता है? अगर दूसरा देखें आवेश का पृष्ठ घनत्व, तो आवेश का पृष्ठ घनत्व क्या होगा? आवेश का पृष्ठ घनत्व, या इसको हम पृष्ठीय आवेश घनत्व भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? पृष्ठीय आवेश घनत्व, पृष्ठीय आवेश घनत्व, आवेश का पृष्ठ घनत्व या फिर पृष्ठीय आवेश घनत्व। अब इसको कैसे करेंगे? इसका भी है कि अगर हमारी चार्ज बॉडी या हमारे पास जो सिस्टम है वो क्या है, द्विविमीय यानी कि टू डायमेंशनल है। कैसा है बच्चों? टू डायमेंशनल द्विविमीय है। तो द्विविमीय में क्या होगा, अब यहाँ पे तो आपकी लेंथ भी होगी यानी लंबाई भी होगी, चौड़ाई भी, जैसे आपकी कोई सीट होती है, है ना, जैसे आपकी कोई सीट अगर उसके लिए हम ये लेकर के चल रहे हैं तो वहाँ हम क्या लेंगे, फिर क्षेत्रफल लेंगे। तो यहाँ इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी कि आपके द्विविमीय ऑब्जेक्टों या सिस्टम्स के लिए एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित आवेश की मात्रा को क्या कहते हैं, आवेश का पृष्ठ घनत्व या फिर पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा कहते हैं। और सिग्मा इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन ए। क्या हो जाएगा जी, क्यू अपॉन ए, यानी कि एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित आवेश की मात्रा को पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा कहते हैं। अगर इसकी मात्रक की बात करें तो मात्रक क्या हो जाएगा, कूलाम पर मीटर स्क्वायर। और अगर हम इसकी विमा की बात करें तो विमा क्या हो जाएगी बच्चों, वहाँ पे सिर्फ एक मीटर था तो एल की पावर माइनस वन हुआ, अब यहाँ मीटर स्क्वायर है तो विमा क्या हो जाएगी, एल की पावर माइनस के टू टी ए, या आप इसे लिख सकते हैं एम की पावर जीरो एल की power minus two T A. अब तीसरा आता है हमारा आवेश का आयतन घनत्व। आवेश का आयतन घनत्व, आवेश का आयतन घनत्व। तो भैया आवेश का आयतन घनत्व क्या है? आवेश का आयतन घनत्व में क्या होगा? ये हमारे त्रिविमीय निकाय के लिए, यानी कि हमारे त्रिविमीय ऑब्जेक्ट के लिए हम इसे क्या करते हैं, यूज करते हैं। और आप यहाँ जब त्रिविमीय की हम बात करेंगे तो यहाँ पे हम क्या लेंगे बच्चों, आयतन लेंगे, है ना, यानी जहाँ पे लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और ऊंचाई भी है। तो एकांक आयतन में किसी त्रिविमीय वस्तु के लिए या त्रिविमीय निकाय के लिए एकांक आयतन में उपस्थित आवेश की मात्रा को हम क्या कहते हैं, आवेश का आयतन घनत्व कहते हैं। इसको किस चीज से प्रदर्शित करते हैं, रो से। ये रो है और रो इक्वल टू होता है क्यू अपॉन वी, और इसकी एक यूनिट क्या हो जाएगी बच्चों, कूलाम पर मीटर क्यूब, कूलाम पर मीटर क्यूब। अब यहाँ पे ये तो इसका मात्रक हो गया कूलाम पर मीटर क्यूब। अगर हम इसकी विमा की बात करें तो भाई एक ही तो अंतर होगा। अब की बार एल की पावर टू की जगह क्या आ जाएगा, माइनस की थ्री आ जाएगा, और ये टी और ये ए, या फिर आप इसे लिख सकते हैं एम की पावर जीरो, एल की power minus three, T A. अच्छा बच्चों, आप एक चीज सोच रहे होंगे कि बार बार एम की पावर जीरो क्यों लगा देते हैं, क्योंकि बच्चों जिसका कोई नहीं होता क्या होता है, उसका भगवान होता है, ठीक है। तो यहाँ भगवान नहीं होगा, लेकिन यहाँ क्या होगा, आप सभी ने सीखा होगा, आपने ये छोटी क्लासों में बच्चों पढ़ा होगा कि अगर किसी की पावर जीरो है, अगर घात जीरो है, तो उसका मान कितना होता है, एक होता है। यानी जैसे अगर हम लिखते हैं कि x की पावर जीरो, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, वन। <coughs> और वन आप कहीं मल्टीप्लाई में रखेंगे तो उस पर से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो ये विमाओं को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है, क्योंकि अधिकतर अगर हम देखते हैं जैसे एस एल अरोरा की बुक है या फिर एच सी वर्मा की फिजिक्स की आप बुक देखेंगे तो वहाँ पे विमाओं को कुछ इसी तरीका से वो लिखते हैं। लेकिन अगर आप कुमार मित्तल की बुक देखेंगे तो वहाँ ये एम नहीं लिखा होता है। तो ये आपकी मर्जी है, आप बच्चों इसे ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर आप एम भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि ये बार-बार सर क्यों लगा देते हैं जबकि एम तो यहाँ आ ही नहीं रहा है, आ नहीं रहा है बच्चों, जभी तो जीरो लगा रहा हूँ उसकी पावर, है ना, हम उसकी पावर तभी तो जीरो लगा रहे हैं। तो <coughs> ये आपको समझ में आ गया होगा। यानी कि सतत आवेश वितरण में क्या होता है, जब आवेश का वितरण होता है तो वो तीन प्रकार से हो सकता है। एक तो एक विमीय के लिए, एक द्विविमीय के लिए और एक बच्चों त्रिविमीय के लिए। यानी कि एक आपका रेखीय आवेश घनत्व, पृष्ठ का आवेश घनत्व या आवेश पृष्ठ घनत्व या फिर आपका आयतन का, यानी आवेश का आयतन घनत्व। तो आप ये देख सकते हैं, अगर हम थोड़ा बैक चलें, ये आपका रेखीय आवेश घनत्व है सतत आवेश वितरण में। मैं फिर एक बार बोल रहा हूँ कि बच्चों की बोर्ड के पॉइंट ऑफ़ व्यू से नहीं, लेकिन इसको आपको मालूम होना चाहिए। और जब हम गॉस की प्रमेय करेंगे, गॉस की प्रमेय के अनुप्रयोग हम करेंगे तो वहाँ हमें ये क्या होगा, काम आएगा। ठीक है, इसके बाद हमने क्या पढ़ा था पीछे, अगर हम देखें वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, तो आज जो हमारा टॉपिक था वो था कि अगर एक वैद्युत द्विध्रुव हमारा एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा हो, क्या हो, एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा हो, तो उसके लिए वैद्युत स्थिति स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक क्या होगा, जो कि हमने क्या किया है, ड्राइव किया है। इसको जैसे हम थीटा वन से लिए थे, ये आप समझ गए होंगे। थीटा टू पोजीशन, यानी अगर इसको घुमा के फिर थोड़ा और रोटेट करते हैं कुछ इस टाइप से, ऐसे, कि अगर ये अब डाइपोल पहले थीटा वन पोजीशन में था, अब अगर आप देखें इलेक्ट्रिक फ़ील्ड से, अब इसकी पोजीशन हो जाए अगर थीटा टू, इस टाइप से था। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं बच्चों आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आज हमारी वीडियो में आज हम इतना ही सीखेंगे और अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे विद्युत फ्लक्स की और गॉस की प्रमेय की, कि विद्युत फ्लक्स क्या होता है, गॉस की प्रमेय क्या है, ये हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।